कोरोना वाइरस ने दुनिया भर में लाखों लोगों को अपने चपेट में लिया हुआ है और बहुतों की तो जान भी चली गई है। कई सारे देश जैसे अमारिका, जर्मनी, इटली, इसराइल कोरोना की वैक्सीन डेवलप में जुटे हैं और भारत भी इसकोश्य में जुटा है। इसी बीच, चीन ने दावा किया है कि उनकी बनाई हुई कोरोना वाइरस की वैक्सीन बंदरों पर प्रभावी साबित हुई है। पाइकोवेक नाम की इस वैक्सीन को बीजिंग बेस्ट सिनोवेक बायोटेक कमपनी ने तयार किया है। ये वैक्सीन शरीर में जाते ही इम्यून सिस्टम को एंटी बाडी बनाने पर जोर देती है। और फिर एंटी बाडी वाइरस को खत्म करने लगती है। इस ट्रेस्ट को रिस्स मेकाक्स नामक बंदरों की प्रजाती पर किया गया है। रिपोर्ट्स के मताबक रिसर्चर्स ने ये वैक्सीन कुछ बंदरों को लगाई और फिर तीन हफदे बाड उन बंदरों को कोरोना वाइरस से ग्रसित करवाया। एक हफ़ते बाद जन बंदरों को भारी डोज में वैक्सीन दी गई थी, उनके फेफडों में वाइरस नहीं मिला। इससे चीनी रिसर्चर्स इस नतीजे पर पहुँचे कि वैक्सीन असरदार और कारगर है। इसके साथ साथ रिसर्चर्स ने कुछ बंदरों को पाइकोविक नाम की ये वैक्सीन नहीं दी और उन्हें भी कोरोना वाइरस से ग्रसित किया और उन बंदरों में पाया गया कि उन्हें गंभीर निमोनिया हो गया है। रिपोर्ट्स के मताबिक अब इस टेस्ट के बाद वैक्सीन का टेस्ट इनसानों पर भी किया जाएगा।